Hello friends, JMK Education Tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम d.el.ed फर्स्ट ईयर के syllabus पर चर्चा करेंगे जो कि चेंज हो गया है। पिछले वीडियो में हमने बहुत दिन पहले जो वीडियो बनाया था उस पर बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, तो वो पुराना वीडियो है, पुराना syllabus है, तो उसी पर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मैडम नया syllabus पर वीडियो बनाइए, एक्सप्लेन कीजिए। तो मैं उसी डिमांड को यहाँ पे पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ। कुछ मैं चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूँगी, कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में भी देखेंगे। तो यहाँ पर मैं जो blue print है उसी में जो syllabus ऐड है वो लेकर आपके लिए आई हूँ। मेरे पास जो फुल syllabus है माध्यमिक शिक्षा मंडल का वो मुझे अभी उनकी साइट पर नहीं मिला है। कुछ पब्लिकेशन वाले syllabus मेरे पास हैं तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दे दूंगी और उस पर हम चर्चा कर लेंगे। यहाँ पे हम जान लेंगे कि फर्स्ट ईयर में कौन कौन से सब्जेक्ट हैं और कितने कितने नंबर का आता है। यहाँ पे सब्जेक्ट और उनकी यूनिट भी दी हुई है। तो जैसे आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा जो आदेश पत्र है वो इसमें लगा हुआ है। फिर उस यहाँ पर प्रश्न पत्र क्रमांक एक है, सबसे पहले हम उसके बारे में जान लें। d.el.ed प्रथम वर्ष का है, पहला पेपर है बाल्य अवस्था एवं बाल विकास। तो इसका blue print दिया हुआ है, आप इसको भी देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं आपको किस यूनिट में से कितने प्रश्न आएंगे। तो यहाँ पर ये तो हमारे बात की बात होती है, जब हम सारा पढ़ रहे होते हैं या पढ़ चुके होते हैं, पेपर आने वाले हैं, तब इस पर हमको जानने की ज़रूरत होती है और चर्चा करने की ज़रूरत होती है। लेकिन अभी हमारे पास जो इसका syllabus है इनकी साइट पर मुझे अभी नहीं मिला है नया वाला, तो हम वहाँ पर से उसको नहीं देख पा रहे हैं। तो हम ये जो blue print है इसी के आधार पर हम देख ले रहे हैं, इसी में सारा दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट पेपर है उसमें ये जो इकाइयाँ दी हुई हैं वो यहाँ पर लिखी हुई हैं और इकाइयों में से जो प्रश्नों का आवंटन है वो लिखा हुआ है। तो पहली जो इकाई है वो है विकास संबंधी दृष्टिकोण, दूसरी है शारीरिक गत्यात्मक विकास, तीसरा है भाषा सामाजिक एवं भावात्मक विकास और चौथा है समाजीकरण का संदर्भ और पांचवा है बचपन। तो ये जो है आपका पहला प्रश्न पत्र है जिसमें यहाँ पे सारे अंक भी दिए हुए हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। बाकी ये इतना आपको नहीं, आपको तो सारा पढ़ना है और अच्छे नंबर लाना है। आपका ये जो एग्ज़ाम होता है इसका ये सेवेंटी मार्क्स का होता है और जो थर्टी मार्क्स होते हैं वो आपके इंटरनल होते हैं और तीन घंटे का यहाँ पे आपको समय मिलता है। उसके बाद आपका सेकंड प्रश्न पत्र है वो है समसामयिक भारतीय समाज में शिक्षा, जो कि पहले भी था। अब इसके जो अंतर अंदर यूनिट है वो थोड़ा चेंज हो गया है। बाकी ये आपको जो पहले d.el.ed का syllabus था यदि आपने देखा होगा तो वो भी यही पेपर था, ये आपको उसमें फर्स्ट पेपर था। तो यहाँ पर जो इकाइयाँ हैं इसमें भी पाँच इकाइयाँ हैं, सत्तर नंबर का पेपर है, तीन घंटे का आपको समय मिलेगा। तो यहाँ पे यूनिट है राज्य राजनैतिक एवं भारतीय शिक्षा, शिक्षा व शालाएँ शिक्षा परिक्षेप, इस नाम का पहले पेपर होता था सेकंड। भारतीय संविधान एवं शिक्षा, शिक्षा में समकालीन मुद्दे, सामाजिक बदलावकर्ता के रूप में शिक्षक। तो ये हमारा सेकंड प्रश्न पत्र के अंक भार हो गए। अब हम देखेंगे थर्ड। तो जो हमारा थर्ड पेपर है वो है पूर्व बाल्यावस्था परिचर्चा एवं शिक्षा। ये पेपर भी आपको सेवेंटी मार्क्स का होता है और तीन घंटे का समय मिलता है। इसमें आपको चार इकाइयां हैं। प्रारंभिक बचपन में देखभाल एवं शिक्षा की परिभाषा, प्रकृति एवं महत्व, विकास की दृष्टि से समुचित प्रारंभिक बचपन में देखभाल और शिक्षा, जो ई सी सी ई पाठ्यक्रम है उसके आधार पर पाठ्यक्रम के सिद्धांत एवं विधियां, और बचपन में देखभाल एवं शिक्षा की पाठ्यचर्या की योजना एवं प्रबंधन, बच्चों की प्रगति का आकलन। और यहाँ पे अंक भार साइड में दिए हुए हैं, आप उनको इत्मीनान से देख सकते हैं, वीडियो को पुश करके समझ सकते हैं कितने अंक का क्या आ रहा है। ये मैं आपको एग्जाम के समय और अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, अभी इसकी आवश्यकता नहीं है, अभी syllabus को समझने की आवश्यकता है यदि आप d.el.ed में प्रवेश लेने वाले हैं तो। उसके बाद हमारा जो चौथा प्रश्न पत्र है वो है भाषा बोध एवं प्रारंभिक भाषा विकास। इसमें आपको जो इकाइयाँ और विषय वस्तु हैं वो नौ इकाइयों में विभक्त है। भाषा क्या है, भाषाई विविधता और बहुभाषिकता, भाषा अधिग्रहण और सीख, भाषा सीखना, भाषा की कक्षा, भाषा कौशल क्या है, भाषाई कौशल का विकास, साहित्य, पाठ्य पुस्तक एवं उसके शिक्षा शास्त्र की सक्षम समक्ष और कक्षा शिक्षण की योजना एवं आकलन। तो ये सारी जो आपकी नौ यूनिट है ये आपको पढ़ना है। आप लोग क्या करते हैं, जब b.el.ed और d.ed या btc कोर्स करते हैं तब इनको बहुत अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ मार्क्स लाने के लिए पढ़ते हैं। और यही आपका सी टेट, एम पी टेट, इन सब के syllabus में भी यही सब होता है। तो यहीं पर इसको अच्छे से पढ़ना शुरू कर दीजिए, तो जब आप आपका डिग्री पूरे हो जाएगी और जब आप एग्ज़ाम देंगे तो ये आपके बहुत काम आएगा। बुक भी संभाल के रखिए तो आपको दिक्कत नहीं होगी। साथ साथ नोट्स भी बनाते चलिए। यदि आप इसके नोट्स चाहते हैं कि मैं आपको यहाँ पर लेक्चर दूँ तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं जल्द से जल्द आपके लिए क्लासेस भी लेकर आऊँगी। लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और मुझे कमेंट करके बताना पड़ेगा कि आप इस सब्जेक्ट का ये टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। फिर अगला हमारा प्रश्न पत्र है पांचवा प्रश्न पत्र, पाठ्यचर्या में सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का एकीकरण। इसमें आपको चार यूनिट है, पचास नंबर का पेपर होगा आपको ये और तीन घंटे का आपको समय लगेगा। जो पिछला प्रश्न पत्र था उसके पूर्णांक 25 थे और तीन घंटे का समय। इन यूनिट के अंदर जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपको जो हमारे पास कुछ बुक पब्लिकेशन वाले जो syllabus देखे जाते हैं वो हैं, तो उनका को भी मैं pdf में कन्वर्ट करके आपको दे दूंगी, तो आप उससे समझ सकते हैं और हम वीडियो भी बनाने की कोशिश करेंगे। फिर है इंग्लिश का, ये भी 25 नंबर का होता है, इसमें भी आपको तीन घंटे मिलते हैं। इसमें भी आपको इंग्लिश के बारे में रीडिंग, राइटिंग, वोकेबलरी, ग्रामर ये सब है, बहुत कम होता है, ज़्यादा नहीं होता है। सिर्फ आपकी भाषा टेस्टिंग के लिए ये पेपर होता है, जिसमें कि आपको कि आपको भाषा कितनी, आप पे की भाषा पे कितनी पकड़ है ये जानने के लिए। अगला प्रश्न पत्र है हमारा योग शिक्षा, ये भी 25 नंबर का है और तीन घंटे का आपको समय मिलेगा। इसमें चार यूनिट है। योग का परिचय है, पतंजलि के समय और पतंजलि के पश्चात योग का विकास, योग एवं ध्यान की अन्य महत्वपूर्ण प्रणाली, शारीरिक रचना, विज्ञान और मानसिक स्वास्थ्य पर योग का प्रभाव, ये चार यूनिट हैं आपकी। इसी तरीके से आपका आठवां प्रश्न पत्र है क्षेत्रीय भाषा, जिसमें आपका सेवेंटी मार्क्स का पेपर है। इसमें आपको तीन घंटे का समय मिलेगा पेपर करने के लिए और छह यूनिट है आपकी इसमें। हिंदी भाषा शिक्षण के उद्देश्य और कक्षा प्रतिक्रिया, हिंदी भाषा शिक्षण के कौशल, भाषा शिक्षण के कौशल, गद्य और पद्य शिक्षण और व्यवहारिक व्याकरण और आखिरी है मूल्यांकन। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया सेवेंटी मार्क्स का रहेगा ये आपका और थर्ट तीन घंटे का आपको समय मिलेगा। जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ क्षेत्रीय भाषा शिक्षण में हिंदी भाषा शिक्षण के आगे एक डला है। इसी तरीके से आपका अगला प्रश्न पत्र जो है वो है, वो भी आपका आठवां प्रश्न पत्र ही है और उसमें लिखा है दो संस्कृत भाषा शिक्षण, यानी कि आपको ये सब्जेक्ट ऑप्शनल रहेंगे, आप हिंदी ले सकते हैं, संस्कृत ले सकते हैं, आगे जैसे है मराठी भाषा शिक्षण ले सकते हैं, उर्दू भाषा शिक्षण ले सकते हैं। फिर हमारा जो नौवां प्रश्न पत्र है वो है इंग्लिश का, इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में जो पेडागॉजी ऑफ इंग्लिश है। तो ये आपका नौवां प्रश्न पत्र है, यानी कि ये कंपलसरी है। जो आगे के हमने चार देखे थे जिसमें कि हिंदी था, मराठी था, संस्कृत था और उर्दू, जिसमें से आपको एक भाषा लेनी है। ये इसमें भी आपको फाइव यूनिट्स हैं और सेवेंटी मार्क्स का पेपर होगा और तीन घंटे का समय मिलेगा। उसके बाद है गणित शिक्षण, जो कि पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक के लिए है। तो ये आपका दसवां प्रश्न पत्र है, ये सत्तर नंबर का है, तीन घंटे का आपको समय मिलेगा। गणित का परिचय, गणित शिक्षण सिद्धांत, गणना, संख्याएं संख्याएं एवं उनकी संक्रिया, ज्यामिति, आकार एवं पैटर्न, पाठ्यपुस्तक और शिक्षा शास्त्र की समझ, कक्षा योजना एवं आकलन, ये आपकी यूनिट रहेंगी।
तो आपको पूरे दस प्रश्न पत्र हैं, यानी कि जो पहले सात प्रश्न पत्र होते थे अब वो आपको दस प्रश्न पत्र हो गए हैं। यहाँ पे मैंने आपको पूरा syllabus बता दिया है कि आपको ये ये इतने प्रश्न पत्र हैं, यानी कि आपको पूरे दस प्रश्न पत्र हैं d.el.ed में फर्स्ट ईयर में। सेकेंड ईयर का भी syllabus जो अब आने वाले साल में चेंज हुआ है उस पर भी मैं अगला वीडियो में आपको बता दूंगी, जिसमें यदि आप प्रवेश लेने वाले हैं तो आपको पता चल जाए कि आगे आपको क्या पढ़ना है। अभी तो इस साल सिर्फ फर्स्ट ईयर का चेंज हुआ था तो सेकेंड ईयर वाले वही पुराना syllabus पढ़ रहे हैं, लेकिन आने वाले जो इस syllabus को फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं उनके लिए सेकेंड ईयर का जो syllabus है न्यू, वो भी मेरे पास है इसी तरीके के blue print में, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगी। यदि आप इन सभी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, थ्योरी चाहते हैं, तो मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं उन टॉपिक पर आपके लिए क्लासेस लेके आऊँगी। हो सका तो हम लाइव क्लासेस की भी का भी कोशिश करेंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको मुझे कमेंट करके बताना पड़ेगा। यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।